हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सब? और एक बार फिर से वेलकम आपके अपने चैनल में। तो जी दिन बुधवार का है और तारीख है 26 जुलाई और ये दो दिन का व्लॉग रहने वाला है, बुधवार और बृहस्पतिवार दो दिन का। अभी जो सुबह का टाइम है और बच्चे स्कूल चले गए, बच्चों के लिए बनाया था मैंने नमकीन चावल और फिर से मैं नाश्ते में लग गई हूँ। अभी मैं बना रही हूँ हस्बैंड के और अपने लिए पनीर की भुर्जी और उसके साथ बनाऊँगी मैं रोटी। तो यहाँ पर मैं तड़का लगा लेती हूँ, इसमें कोई टमाटर का यूज़ नहीं होने वाला है और टमाटर की जगह मैंने थोड़ा सा ना सॉस डाला है। और अभी भी हमारे यहाँ टमाटर के भाव बिल्कुल भी कम नहीं हुए हैं और बिना टमाटर के भी आजकल जो सब्जियाँ बहुत ही टेस्टी जो हैं वो लग रही हैं। तो ये देखिए पनीर की भुर्जी हमारी हो गई है बन के रेडी। और घर का पनीर जब से मैं बना रही हूँ ना, मुझे इतना अच्छा लग रहा है बहुत ज़्यादा। एक एक तो हेल्दी होता है और बाहर तो बहुत ज़्यादा महंगा भी लगता है और हेल्दी भी होता है वो अलग, कोई भी केमिकल वगैरह कोई भी कुछ मिला हुआ नहीं होता। अभी मैं आपको मिल रही हूँ डायरेक्ट शाम को। बच्चे अभी अभी बाहर से आए हैं खेल कर, दिया बाती मेरी हो गई है और खाने की तैयारी मैं करने वाली हूँ। और दोनों बच्चे इस टाइम खेल कर आते हैं ना। वरुण की आप शर्ट देखो पीछे से एकदम गीली जो है वो हो गई और ये शर्ट है ना इसको बहुत ज़्यादा पसंद है। स्पाइडरमैन की जब ये लेकर आए थे ना, इसको ये शर्ट बिल्कुल भी पसंद नहीं आई थी। एक शर्ट और है इसकी, अभी एक दो दिन पहले इसने पहनी थी येलो कलर की, तो वो वाली शर्ट भी जब स्टार्टिंग में लेकर आए थे ना, इसको बिल्कुल भी पसंद नहीं आई थी। उसके बाद ये दोनों शर्ट इसकी ना फेवरेट हो गई हैं। अभी टी शर्ट मैंने इसकी बहुत कम करा दी है, टी शर्ट बहुत कम पहनाती हूँ, सारी शर्ट ही पहना रही हूँ मैं, क्योंकि शर्ट इसके पास बहुत सारी है और टी शर्ट का रगड़ रगड़ के इसने कचुम्बर बना दिया है और टी शर्ट जो है बिल्कुल भी नहीं पहनता है। तो ये रखे रखे ऐसे ही जो है वो छोटी हो जाएंगी, इसलिए मैंने सोचा है कि मैंने काफ़ी सारी टी शर्ट जो है वो निकाल दी हैं। अब से सिर्फ और सिर्फ शर्ट जो है वो पहनाने वाली हूँ। तभी मैं तड़का लगा रही हूँ, नमक डाल दिया था सरसों के तेल। और अभी जो है खाना वगैरह हम लोगों ने खा लिया है और मैं नहा कर आ गई हूँ। गर्मी बहुत ज़्यादा लग रही थी और शाम को काम करते हैं ना किचन में या दोपहर को कभी भी काम करते हैं हम किचन में, बाल बहुत ज़्यादा गीले हो जाते हैं। तो एक बार सोने से पहले मैं बालों में कंघी कर लेती हूँ। और अभी तो हल्का फुल्का जूड़ा ही बनाऊँगी, खुले नहीं छोड़ने वाली हूँ, क्योंकि अभी नहा ज़रूर चुकी हूँ लेकिन मेरा काम ख़त्म नहीं हुआ। और यहाँ पर मैं एक ना नई नाइट क्रीम जो है वो मैं इस्तेमाल करके देख रही हूँ। एक बार एक पैक मेरा ख़त्म हो जाए उसके बाद इसका रिव्यू मैं किस चीज़ की है ये नाइट क्रीम मैं ज़रूर आप लोगों के साथ में शेयर करूँगी। और बच्चों का दूध जो नहाने जाने से पहले मैंने गर्म होने के लिए सिम गैस पे रख दिया था, ना कराई तब तक दूध भी उबल गया था, बच्चों को दूध भी पिलाऊँगी, फिर जो है साथ में बच्चों को पढ़ाऊँगी भी, क्योंकि क्या ना बहुत बार आजकल जो है शाम को ही टाइम मिल पाता है, उसके उससे पहले जो है वो टाइम नहीं मिल पाता है। तो यहाँ पर जो है दूध हो गया था गर्म, बच्चों के लिए गुड़ भी ले लिया है, सबके ग्लासेस वगैरह जो है वो ले लिए हैं। और अभी जो है दूध को ठंडा कर रही हूँ साथ साथ में, क्योंकि वैसे नॉर्मल ठंडा होने के लिए छोड़ दूँगी ना, अभी मैं चेक कर रही थी कि दूध ठंडा हुआ कि नहीं हुआ, नॉर्मल छोड़ूंगी तो थोड़ा टाइम लगेगा। तो फिर मैंने सोचा ऐसा ही तड़ा के और फिर दूध ठंडा होने के साथ साथ मैं इनको जो है गरम गरम पिला दूँगी।
और इस साथ साथ में इनकी तैयारी होगी पढ़ाई की। दोनों बच्चे अभी जो है जो वो दूध पी रहे हैं और मैं साथ साथ में चेक कर लूँगी कि इसका क्या कुछ जो है वो काम है और उसके साथ जो है मैं आप लोगों के साथ आ, इनका स्टडी रूटीन भी मैं आप लोगों का बच्चों का जो है वो शेयर कर रही हूँ। हिमांक का क्या रहता है, जब अगर मान लो हिमांक दिन में नहीं सोया होता है तो मैं उसी टाइम इसका काम करा देती हूँ, या फिर ऐसा होता है मान लो दिन में सोया है तो पाँच बजे तक उठ जाता है तो मैं पाँच से छः उठने के थोड़ी देर के बाद इसका काम जो है वो मैं करा देती हूँ। और वरुण का क्या रहता है, वरुण आते ही थोड़ी देर के बाद ट्यूशन जाता है, फिर दो घंटे खेलने के लिए जाता है और उसके बाद जो है ये टाइम जो होता है ना, इस टाइम भी वरुण को मैं पढ़ाती हूँ। और आजकल वरुण के जो है वो क्लास टेस्ट जो है वो चल रहे हैं, फिर उसके जो है फिर टू के एग्ज़ाम होने वाले हैं। और अभी जो मैं जीके का कुछ जो है इसको समझा रही हूँ और मतलब ऐसी ऐसी स्पेलिंग्स है ना कि इंसान जो है बच्चा, मैं तो ये सोच रही हूँ कि ऐसी स्पेलिंग बच्चे पता नहीं कैसे जो है वो याद करते हैं। हमारे टाइम में तो ये ऐसी ऐसी स्पेलिंग जो है <laughs> पाँचवीं छठी सातवीं क्लास में जाकर जो है वो आती थी। अभी नेक्स्ट मॉर्निंग हो गई है, सुबह के पाँच बज गए हैं और पाँच बजे आपको अंधेरा दिखाई दे रहा होगा क्योंकि अभी बारिश वगैरह का मौसम रहता ना तो इसलिए तो है सुबह सुबह अंधेरा जो है वो दिखाई दे रहा है। अदरवाइज़ पाँच बजे जो हल्का मीठा मीठा दिन जो है वो निकलना शुरू हो जाता है। और चाय पीऊँगी अंदर बैठ के ही, बाहर बैठ के चाय नहीं पीऊँगी क्योंकि थोड़ी देर में बाहर घूमे ना तो मेंढक की बाहर टर टर की जो है वो बहुत ज़्यादा आवाज़ आ रही थी क्योंकि बारिश हुई। कल दिन में तो बारिश नहीं हुई लेकिन रात को बहुत तेज़ बारिश, मतलब सुबह आप ये मान के चलिए दो तीन घंटे दो बजे के बाद काफ़ी तेज़ जो है वो बारिश हुई है। तो यहाँ पर जो है सब बहुत सारे इंपॉर्टेंट टिप्स मैं आज आप लोगों के साथ में शेयर करूँगी। सुबह जो है किचन में जब जब भी आप जो है काम करने के लिए आएँ तो मैं हमेशा अपने जो मैं रूटीन में अपनाती हूँ वो मैं अपने घर को साफ़ सुथरा सुंदर बनाने के लिए और अपनी लाइफ को सेटल बनाने के लिए, ताकि घर में किसी तरह की वो ना रहे, गंदगी ना रहे या घर में जो है वो खुशियाँ बनी रहे, उसके लिए मैं टिप्स जो है वो शेयर करूँगी। यहाँ पर जो किचन में जब मैं आई थी ना तो आ, मैंने जो है गैस के काउंटर टॉप को काम करने से पहले जो है वो साफ़ कर लिया था। किचन काउंटर को टॉप को हमेशा ही जो है साफ़ कर लेना चाहिए काम करने से पहले, रात को भी साफ़ करके ही जो है वो सोना चाहिए। और और साथ साथ में मैं क्या करती हूँ, जो भी काम करती रहती हूँ ना उस पर जो है मान लो काउंटर टॉप पे कोई भी काम कर रही तो वहाँ पे जो है वो कपड़ा साथ साथ में लगा देती हूँ, जिससे वहाँ भी जो है वो बार बार मुझे मेहनत करने की ज़रूरत नहीं पड़ती और किचन गंदा नहीं होता। और यहाँ पे लगाएंगे तड़का, बिना प्याज बिना टमाटर बिना लहसुन के हमने जो है ये कद्दू की सब्ज़ी बनाई है। सीताफल भी बोल देते हैं, कहीं कहीं कद्दू भी बोल देते हैं, कहीं कुछ बोल देते हैं, सी फलहारी नहीं कुछ और बोलते हैं शायद, मतलब कहीं हर जगह अलग अलग ही बोलते हैं। ये बिना प्याज बिना टमाटर बिना लहसुन की जो है वो मैंने बनाई थी और बहुत ज़्यादा टेस्टी जो है वो लगी थी।
एक औरत के बिना का कहते हैं कि घर घर नहीं होता। आज मैं आप लोगों को ये चीज़ साबित करके दिखाऊंगी, ये इस चीज़ का मैं ना प्रूफ आप लोगों को दिखाने वाली हूँ। ला वीडियो के एंड तक बने रहिएगा। और यहाँ पर जो है वरुण नहा धोकर रेडी हो गया था और सुबह सुबह पंगा बहुत बड़ा हो गया। रात को वरुण जो है टॉयलेट गया होगा और उसने क्या किया कि जो फ्लैश है वो चलता छोड़ दिया। और सुबह जब हम सोकर उठे हैं ना, तो सुबह सुबह जो है एक घुट पानी घर में नहीं था, सिर्फ जो है आरओ भरा हुआ था वो पानी था और कैंपर भरा हुआ था वो पानी था और ए, एक बाथरूम में फ्लश में जो पानी था वो था। मतलब हमारे पास कुल मिला के एक दो बाल्टी पानी ही था। तो आज जो है वरुण नहाया है आरओ में, एक आरओ जो पानी था उस आधी बाल्टी पानी से कह सकते हैं, उससे जो है वो नहाया और लंच उसका पैक हो गया है। और अभी जो है उसको स्कूल छोड़ने के लिए जाऊंगी और उसके लिए ना मैं काफ़ी टाइम से बोल भी रही थी कि मुझे टिफ़िन जो है वो मंगवाने हैं, क्योंकि इनके दोनों भाइयों के टिफ़िन जो है वो ख़राब हो गए हैं। और अब मैं इसको जो है स्कूल छोड़ने के लिए, मतलब जहाँ पे इसकी बस आती है ना, वहाँ इसको मैं छोड़ने के लिए जाने वाली हूँ। और अभी जो आपसे आके मिल रही हूँ मैं, वह हिमांक भी स्कूल चला गया है। और जब मैं ना ये साफ़ सफाई करने लगी थी ना हल्की हल्की, मुझे लगा था हल्का हल्का कपड़ा लगा दूंगी, लेकिन फिर मुझे याद आया मैंने जो मेरे ये काउंटर टॉप है, सॉरी ये जो मेरे सोफ़े हैं, मैं मेरा जब ऑपरेशन हुआ था ना, अभी दो तीन दिन में, आप तीन चार दिन में पूरे दो महीने हो जाएंगे, ऑपरेशन हुआ था ना, उस टाइम जो है आ, मैंने ये सोफ़े पर जो है वो कपड़ा लगाया था और तब उसके बाद किसी ने भी उस पर कपड़ा नहीं लगाया। जो सामान, और बहुत बार हमेशा क्या होता है, डेली ही डेली सामान जो लगाते हैं शाम तक वैसे ही बिखर जाता है, फिर वापस जो है वही लगाना जो है वो पड़ता है। हर औरत की ना रोज़मर्रा की ज़िंदगी जो ये हो गई है और हर जगह ना सारा सामान उसके जगह पे लगाना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। और ये देखो कपड़ा कितना गंदा हो गया है, डेली लगता है फिर भी बहुत ज़्यादा गंदा हो गया है। और आगे मैं इसका ना एक प्रूफ भी और दिखाने वाली हूँ कि मेरे बिना, या आप ये कह सकते हैं हर घर में औरत के बिना जो है घर घर नहीं लगता। अगर औरत कुछ दिन काम ना करे, घर में धूल मिट्टी गंदगी इतनी सारी चढ़ जाती है ना, बहुत ज़्यादा। और यहाँ पर जो ये देखिए मैंने तीन चार ड्रॉप जो है ये डेटोल के ही डाले थे और इससे जो है कपड़ा बहुत अच्छे से जो है वो हो गया है क्लीन। इसी के साथ साथ जो है मैं ये वॉश बेसिन भी क्लीन कर दूँगी, एक पंथ दो काज जो एक साथ हो जाएंगे, यानी कि ये कपड़ा भी साफ़ हो गया, कि ये भी जो वॉश बेसिन भी हमारा जो है वो बहुत अच्छे से क्लीन हो गया। तो जी डेली वॉश बेसिन भी क्लीन करना चाहिए और डेली हमें जहाँ जहाँ कपड़ा लगा सकते हैं ना, लग चाहे वो टीवी यूनिट है या ये हमारा टेबल है, सेंटर टेबल। अब ये मैं यहाँ पर कपड़ा लगाने लगी ना तो मैंने देखा चारों तरफ कि हे भगवान कितनी गंदगी जो है सोफ़ों पर चढ़ी हुई थी ना। लास्ट में मैं आपको दिखाऊंगी, मतलब मेरा मन इतना दुखी हुआ है आज इन चीज़ों को देखकर कि अगर मैं ना करूं तो कोई भी इस चीज़ को नहीं करता। घर में और कोई औरत है नहीं, हस्बैंड को वैसे टाइम होता नहीं है और।
इस चीज़ का तो दिमाग से मतलब कोसों दूर मैं इस चीज़ को भूल गई थी कि मुझे ये भी सोफ़े भी जो है वो साफ़ करने होते हैं। और जब मैं इनको साफ़ करने लगी ना, अभी मैंने आप लोगों के सामने इसको क्लीन किया था कपड़े को, और लास्ट में मैं आपको दिखाऊंगी इतना गंदगा जो गंदगी जो वो भर गई थी इस कपड़े में बहुत ज़्यादा। और तो अपने घर पर ना डेली बेसिस पे अगर आप साफ़ सफाई रखते हो ना, तो मुझे जितना आज मेरा दिमाग ख़राब हुआ ना, दे जितना मेरा मन अशांत हुआ है उतना नहीं होता है। हमेशा हर चीज़ का जो है औरतें ध्यान रखती है ना, तभी जाके जो है हर चीज़ में बरकत बनी रहती है, घर में खुशियाँ बनी रहती है। और ये देखिए सिर्फ और सिर्फ ये गंदगी जो है ये सोफ़े साफ़ करने से जो है वो इतनी इकट्ठी जो है सोफ़ों में हो गई थी। और ये तो सोफ़े मैंने ऊपर ऊपर से क्लीन किए, नीचे से तो मैंने किए भी नहीं है। व्लॉग एंड करते मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। फर्स्ट टाइम विजिट कर लाइक कर देना।